स्टूडेंट्स, अब तक हम बात कर रहे हैं कि Content SEO के लिए और Google के लिए बड़ा ज़रूरी है, लेकिन Content है क्या, इसको कैसे हम अंडरस्टैंड करें कि Content क्या है। Google, Google को रैंक करने के लिए Content की अशद ज़रूरत है। So Google is hungry for content, ठीक है। Google को जब तक Content नहीं मिलेगा आपकी SEO या आपकी रैंकिंग बेहतर नहीं हो सकेगी। तो सवाल ये है कि Content क्या है। Content, जब हम बात करते हैं Content की तो हमें लगता यह है कि Content का मतलब सिर्फ टेक्स्ट है। टेक्स्ट ज़रूर Content है, लेकिन सिर्फ Content टेक्स्ट नहीं है। फॉर एग्जांपल, Google में जब आप कुछ भी सर्च करते हैं, आपको सबसे पहला रिज़ल्ट जो नज़र आता है आम तौर पे वो Google की सारी वेबसाइट्स आती हैं जिन पे वो कोई ना कोई वो वर्ड्स लिखे हुए होते हैं जो आप उस पर सर्च करते हैं। तो टेक्स्ट तो बड़ा सिंपल है, लेकिन अक्सर आपने देखा होगा कि Google की सर्च में इमेजेस भी आपको न-, मिलते हैं। कुछ क्यूरीज़ के अगेंस्ट जब भी आप कुछ सर्च करते हैं, कोई क्यूरी जनरेट करते हैं, उसके अगेंस्ट कभी आपको इमेजेस भी नज़र आते हैं, कभी आपको वीडियोस भी नज़र आती हैं और कभी आपको इससे मुख्तलिफ डिफरेंट फॉर्मेट्स नज़र आते हैं। सो Content क्या है? Content की चार बड़ी फॉर्मेट्स हैं, चार बड़ी, अ, इकसाम कह लें आप उसको, या चार बड़े फॉर्मेट्स, अ, उसको आप कह सकते हैं। फॉर एग्जांपल, सबसे पहले तो टेक्स्ट, वो Content है। अब टेक्स्ट किस तरह का टे-, किस तरह का टेक्स्ट? टेक्स्ट में आप इंग्लिश लैंग्वेज में, Urdu लैंग्वेज में, किसी भी ज़ुबान में अगर आप कुछ लिख रहे हैं तो वो टेक्स्ट कहलाता है। अब वो टेक्स्ट Google इंडेक्स करता है और हर ज़ुबान को Google समझता है और उसको वो अपने डेटाबेस में मेंटेन करता है। तो टेक्स्ट एक, आ, एक बड़ा Content की शक्ल है, लेकिन इसके अलावा Content इमेज, इमेज के तौर पे भी, आ, काउंट होता है। सो इमेज में क्या क्या आ जाता है? फॉर एग्जांपल, अगर आप अपनी या किसी की तस्वीर उतारते हैं वो भी Content है, लेकिन अगर आप कोई लोगो डिज़ाइन करते हैं या कोई और इमेज डिज़ाइन करते हैं या आइकन डिज़ाइन करते हैं वो भी Content, अ, इमेज की शक्ल में Content है। और इसी तरह से डिफरेंट तरह से जो भी आपको विजुअली नज़र आ सकता है, जो आप देख सकते हैं, ऐसा कोई डिज़ाइन, वो सब Content की एक डिफरेंट फॉर्म है और उसको हम इमेजेस में कैटेगराइज कर सकते हैं कि इमेज Content, अ, Google इंडेक्स करता है और वो इमेज किसी भी तरह का हो सकता है।
इसी तरह से अगर कंटेंट और ऑडियो को मिक्स कर दें, इमेज कंटेंट और ऑडियो को मिक्स कर दें, तो आप वीडियो की शक्ल में आपको एक नया फॉर्मेट मिलता है जिसमें आप चीज़ें देख भी सकते हैं, उसमें सुन भी सकते हैं और कहीं ना कहीं वीडियो में आप कुछ पढ़ भी सकते हैं। तो वीडियो एक डिफरेंट फॉर्मेट है और Google वीडियो को ना सिर्फ इंडेक्स करता है बल्कि Google के पास यूट्यूब की शक्ल में पूरा एक प्लेटफॉर्म मौजूद है जो Google वीडियो कंटेंट वहाँ पे होस्ट करता है। इसके अलावा एक जो चौथी फॉर्म है कंटेंट की वो है ऑडियो। सो ऑडियो की शक्ल में Google के पास काफ़ी सारा कंटेंट अवेलेबल है। कोई Google के पास ऐसा स्पेसिफिक प्लेटफॉर्म नहीं है, लेकिन अगर आप म्यूज़िक देखें या अपनी रिकॉर्डिंग देखें या आप किसी भी तरह से अगर कोई लेक्चर आप सुन रहे हैं या आप चलते हुए कोई गाना सुन रहे हैं, ये सारी चीज़ें ऑडियो कंटेंट की शक्ल में Google के पास इंडेक्स होती हैं और आप उसको सर्च कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन कि आपकी सर्च क्यूरी क्या है, Google उसके मुताबिक आपको रिजल्ट्स दिखाता है। तो Google की कोशिश ये है कि वो इन डिफरेंट फॉर्मेट्स के कंटेंट को इंडेक्स करे, मेंटेन करे, ऑप्टिमाइज़ करे और जब कोई इसको सर्च करे वो उसको दिखाए भी। लेकिन इसमें बहुत सारी चीज़ें और भी हैं जो कंटेंट के अंदर शुमार होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपने कभी Google मैप्स यूज़ किए हैं? अगर आपने Google मैप्स यूज़ किए हैं तो ना तो वो टेक्स्ट है, ना तो वो वीडियो है, ना तो वो ऑडियो है। वो एक डिफरेंट तरह का कंटेंट है जो Google अपने पास होस्ट करता है, उसको ऑप्टिमाइज़ करता है और जब आप सर्च करते हैं तो वो उसको रिजल्ट्स में शो भी करता है। तो Google मैप्स में कंटेंट क्या है? बेसिकली आपकी जीपीएस लोकेशन, जो ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम के तहत आपका मोबाइल डिवाइस या आपके कोई आपके पास कोई जीपीएस डिवाइस होती है, उसके तहत जो अपनी आप लोकेशन Google को फीड करते हैं कि आप कहाँ जा रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं और आप इस वक्त कहाँ खड़े हैं, Google ये सारी इन्फॉर्मेशन रिकॉर्ड करता है और उसके बाद Google मैप्स की शक्ल में एक पूरा डेटाबेस मौजूद है जिस पे वो सारी इन्फॉर्मेशन आप मैप कर सकते हैं। सो अगर आप अपने Google अकाउंट में लॉगिन करें तो आप अपने Google मैप्स में अपनी अक्सर हिस्ट्री भी देख सकते हैं। अगर आपने अपने मैप्स की हिस्ट्री ऑन की हुई है तो आप ये देख सकते हैं कि आपको Google ने कहाँ कहाँ पर ट्रैक किया था और ये सारा एक तरह से कंटेंट है जो कि आप Google के पास देख सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल यहाँ से आपने लाहौर से कराची जाना है और आप Google में सर्च करें कि लाहौर टू कराची, तो Google आपको डिफरेंट रिजल्ट्स दिखाएगा जिसमें मैप्स की भी एक फॉर्म होगी। इसी तरह से जैसा कि मैंने पहले बताया कि कंटेंट में टेक्स्ट आता है लेकिन टेक्स्ट में डिफरेंट ज़ुबानें हैं। आप Google ट्रांसलेट के नाम से Google की एक और प्रोडक्ट है जिसमें वो हर तरह की ज़ुबान का एक उसने डेटाबेस बनाया है। अगर आप Urdu में कुछ लिखें तो आप उसका इंग्लिश इंग्लिश में मतलब जान सकते हैं, अगर आप इंग्लिश में कुछ लिखें तो उसका आप Urdu में मतलब जान सकते हैं। और इसी तरह से आप एक ज़ुबान से दूसरी ज़ुबान, तकरीबन Google के पास काफ़ी ज़ुबानें हैं, आप एक ज़ुबान से दूसरी ज़ुबान में आलमोस्ट हर तरह से ट्रांसलेशन कर सकते हैं। वो हर वक्त परफेक्ट नहीं होती लेकिन वो काफ़ी हद तक बेहतर है और ये एक डिफरेंट तरह का कंटेंट है जो Google के पास मौजूद है और Google इसको यूटिलाइज़ भी करता है और आपको शो भी करता है।
इसके अलावा एक और चीज़ जो Google Content के शक्ल में अपने पास रखता है वो है आपकी पर्सनल डिटेल्स। तो फॉर एग्ज़ाम्पल आप कैलेंडर यूज़ करते हैं अपना स्केड्यूल मेंटेन करने के लिए, कौन सा इवेंट है, कहाँ जाना है, कहाँ से आना है, किसके साथ मीटिंग है, कब मीटिंग है, आप पूरा दिन अवेलेबल हैं या नहीं। ये वो एक और कंटेंट है जो Google मैनेज करता है। और इसी तरह से ये सब कंटेंट जब Google के पास है उसकी बेस पे Google इंफॉर्मेशन जनरेट करता है और इन्फॉर्मेशन की बिना पर वो आपको हेल्प भी करता है। और उसको हेल्प करने का तरीका Google असिस्टेंट के नाम से एक प्रोग्राम है जो आपके मोबाइल में या अगर आप Google Google डेस्कटॉप पे यूज़ करें तो Google असिस्टेंट के तहत आप Google से सवाल पूछ सकते हैं अपनी ज़ुबान में, Urdu में भी और इंग्लिश में भी, और आप उनसे Google आपको उसका जवाब देगा और ये सब Google इंफॉर्मेशन इकट्ठी करता है डिफरेंट जगहों से।
So how can I help you?
Hi, I'm calling to book a women's haircut for a client. Um, I'm looking for something on May 3rd.
Sure, give me one second.
Mm-hmm.
Sure, what time are you looking for around?
At 12 p.m.
We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15.
Content के अंदर एक चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि कंटेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसी से डिफरेंट इम्पोर्टेंस के साथ कभी बढ़ता है कभी कम होता है। फ्रीक्वेंसी मतलब पहले टेक्स्ट बहुत ज़्यादा लिखा जाता था, अब लोग चूँकि मोबाइल बहुत आम है, कैमरा बहुत आम हो गया है, अब विजुअल कंटेंट बहुत ज़्यादा है, लोग बहुत जल्दी वीडियो बना लेते हैं, बहुत जल्दी इमेज बना लेते हैं। जहाँ पर आपने एक पूरा आर्टिकल लिख के एक बात समझानी होती है, वहाँ पर एक इमेज दिखा के आप वो बात समझा सकते हैं। तो ये वो कंटेंट है जो Google अब चूँकि डिवाइसेस बहुत आम हो गई हैं तो अब वो कंटेंट बड़ा, वो इमेज वाला कंटेंट जो विजुअल कंटेंट जिसे आप कह सकते हैं वो बड़ा आम हो गया है। इसके ऊपर एक जो नई चीज़, जो नई फॉर्मेट कंटेंट की वो इंट्रोड्यूस हो रही है वो है ऑडियो कंटेंट। अब चूँकि लोग मसरूफ़ बहुत हैं और डिवाइसेस सबके पास हैं, बजाय इसके कि आप टाइप करके Google पे कुछ सर्च करें, लोग अब बोल के सर्च करते हैं। तो वो वॉइस बेस्ड कंटेंट जो कि ऑडियो कंटेंट है वो बड़ा ज़्यादा ग्रो कर रहा है और उस कंटेंट के अगेंस्ट उसकी सर्विसेज भी ग्रो कर रही हैं। तो जो Google भी चाहता है कि जब कोई वॉइस से सर्च करे तो उसको Google एग्जैक्ट रिज़ल्ट दे, और उस रिज़ल्ट लाने के लिए एक वॉइस seo के नाम से मज़ीद एक नई सर्विस खड़ी हो गई है, जो चूँकि Google आपको एक नई यूटिलिटी दे रहा है, एक आपको नई सलाहियत दे रहा है, उसकी बेस पे जो बिजनेसेस हैं वो अपनी ऑप्टिमाइजेशन भी कर सकते हैं क्या, ताकि अगर कोई ऑडियो में सर्च करे तो उनको वो मिल भी जाए। इस पे हम मज़ीद बात करेंगे ऑडियो कंटेंट की बेस पे हम वॉइस seo कैसे कर सकते हैं।